नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी को पता है, आज जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ है, जो कि 10 बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक संपन्न हुआ है। तो आज के शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, कुछ क्वेश्चंस में उपलब्ध हो पाए हैं, उन क्वेश्चन को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए देख लेते हैं कौन-कौन से प्रश्न जो हमको मिल सके हैं, जो आज UPSSSC का जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हुआ है उससे रिलेटेड। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे आप पहला प्रश्न देख पा रहे हैं। पहला प्रश्न जो हमें मिल पाया वो है, जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण की जो शुरुआत है यह कब हुई? तो इसका राइट आंसर था हमारा उन्नीस सौ उनहत्तर। अगला प्रश्न मिला था हमें, किस प्रदेश में शहरी जनसंख्या सर्वाधिक निवास करती है? तो इसका राइट आंसर महाराष्ट्र जो है राज्य, वहाँ पे शहरी जनसंख्या सर्वाधिक निवास करती है। अगला प्रश्न पूछा गया था, भारत की प्रथम सरपंच महिला कौन बनी थी? तो इसका नाम था छवि राजावत। अगला प्रश्न पूछा गया था, गुरु गोविंद सिंह खालसा पंथ की नींव कब रखी गई थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा था सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह खालसा पंथ की नींव रखी गई थी। अगला प्रश्न पूछा गया था, सती प्रथा का अंत कब हुआ था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा था अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा का अंत किया गया था। अगला प्रश्न इसी क्रम में पूछा गया था, सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा था उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रथम संविधान संशोधन कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर था उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संविधान संशोधन किया गया था। अगला प्रश्न हमारा पूछा गया था, जीएसटी जो है गुड्स एंड सर्विस टैक्स से था कि इसमें टोटल कितने घटक होते हैं जीएसटी में? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा था चार घटक होते हैं जीएसटी में। अगला प्रश्न पूछा गया था, ईस्ट इंडिया ने पुर्तगालियों को कब पराजित किया? तो ईस्ट इंडिया ने पुर्तगालियों को पराजित किया था वर्ष सोलह सौ ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारा है, आरक्षण अधिनियम किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो इसका राइट आंसर था नाइनटीन एट्टी नाइन में। अगला प्रश्न पूछा गया था आज के एग्जाम जो जूनियर असिस्टेंट का हुआ था, पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा था राजस्थान। तो अगर जिला की बात करें तो राजस्थान का जो नागौर जिला था वहीं से शुरुआत हुई थी किसकी? पंचायती राज व्यवस्था की। अगला प्रश्न पूछा गया था, वर्ष 2017-18 में दाल के उत्पादन में भारत का स्थान। तो प्रथम स्थान था 2017-18 में दाल के उत्पादन में भारत का। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से प्रथम लाभ प्राप्त करने वाला राज्य। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा था उत्तर प्रदेश। तो आप याद देखिएगा, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से प्रथम लाभ प्राप्त करने वाला राज्य हमारा उत्तर प्रदेश था। अगला प्रश्न पूछा गया था, पश्चिम घाट का सर्वोच्च शिखर यहाँ पे पूछा गया था। तो पश्चिमी घाट का जो सर्वोच्च शिखर है वो है अनाई मुड़ी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो अनाई अनाईमुड़ी है पर्वत, वह पश्चिमी घाट की सर्वोच्च शिखर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, लघु हिमालय की सर्वाधिक बड़ी पर्वतमाला, तो शिवालिक हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न पूछा गया था, सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस शहर की है, तो मुंबई इसका राइट आंसर था। अगला प्रश्न पूछा गया था आज, उत्तर प्रदेश में एक जिला एक उत्पाद का उद्देश्य क्या है, मतलब यह उत्तर प्रदेश का जीके था, तो पूछा गया क्या था, तो उत्तर प्रदेश में एक जिला और एक उत्पाद जो स्कीम चालू की गई थी उसका उद्देश्य क्या है, तो लघु एवं मध्यम उद्योगों से स्वरोजगार को प्राप्त करना, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, उत्तर प्रदेश में आर्थिक विकास के कितने क्षेत्र हैं, तो इसका राइट आंसर टोटल उन्नीस क्षेत्र हैं उत्तर प्रदेश में आर्थिक विकास से जुड़े हुए। अगला प्रश्न पूछा गया था, एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, यानी भारतीय वायुसेना जो दिवस है वो कब मनाया जाता है, तो आठ अक्टूबर के दिन। अगला प्रश्न पूछा गया था, महान्यायवादी की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत की जाती है, तो जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं, यानी हमारे भारत के महान्यायवादी होते हैं, उनकी नियुक्ति अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत की जाती है। अगला प्रश्न पूछा गया है, भारत के मुख्य न्यायाधीश प्रेजेंट टाइम में कौन है, तो S A Bobde present time में भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था, विश्व हिंदी दिवस को कब मनाया जाता है, तो प्रतिवर्ष दस जनवरी के दिन विश्व हिंदी दिवस को मनाया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया था यहाँ पे, आरबीआई के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर कौन है, तो शक्तिकांत दास। अगला प्रश्न पूछा गया, सीडीएस के अध्यक्ष प्रेजेंट टाइम में कौन है, तो बिपिन रावत जो है प्रेजेंट टाइम में सीडीएस के वर्तमान यानी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की यहाँ पे बात है। हमारे देश के प्रथम जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने वो कौन है, तो जनरल बिपिन रावत। अगला प्रश्न है, यूरोप की सबसे लंबी नदी यहाँ पे पूछा गया था, तो जो वोल्गा नदी है यह यूरोप की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न पूछा गया था, राहुल गांधी का लोकसभा क्षेत्र कौन सा है, तो राहुल गांधी का लोकसभा क्षेत्र है वायनाड, जो केरल में पड़ता है, यह राहुल गांधी का लोकसभा क्षेत्र है। अगला प्रश्न पूछा गया था, सबसे लंबा बांध प्रेजेंट टाइम में हमारे देश में कौन सा है, तो हीराकुंड बांध जो कि उड़ीसा उड़ीसा में है, यह भारत का सबसे लंबा बांध है। अगला प्रश्न पूछा गया था, भारत का सबसे ऊंचा बांध, तो प्रेजेंट टाइम में भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, तो टेहरी बांध जो है यह भारत का सबसे ऊंचा बांध है। अगला प्रश्न पूछा गया था, संविधान सभा के अध्यक्ष, तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन बने थे, तो अस्थायी थे सच्चिदानंद सिन्हा और अस्थायी राजेंद्र प्रसाद थे। तो ये सभी प्रश्न जो थे आज के यूपी ट्रिपल एस सी का जो जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम संपन्न हुआ है उसमें पूछे गए प्रश्न है। और कुछ प्रश्न जो हमें मिल पाए वो हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं, तीसरा तीसरा तीसवा प्रश्न क्या मिला हमें, फलों को पकाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है, तो फलों को पकाने के लिए एथिलीन का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया, वर्तमान में लोकसभा स्पीकर कौन है, तो हमारे प्रेजेंट टाइम में लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला जी। अगला प्रश्न पूछा गया, यूपी की अंतर्राष्ट्रीय सीमा, तो मतलब जो यूपी की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो नेपाल से लगती है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। वहीं अगर हम यूपी के जिले की बात करें तो गोरखपुर का जो बॉर्डर है वह नेपाल से टच होता है। अगला प्रश्न पूछा गया था, अनुच्छेद 19 ए जो है किससे संबंधित है? तो प्रेस की स्वतंत्रता का अधिकार से संबंधित है अनुच्छेद 19 ए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट तैंतीस जो प्रश्न हमें मिल पाए हैं, ये आज के यूपी ट्रिपल एस सी का जो जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हुआ है उसमें आज पूछे गए थे। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमें पूरे जो आज प्रश्न पूछे गए थे आज के एग्जाम में, अगर हमें वो उपलब्ध जितने जल्दी हो सकेंगे उनको हम आप तक पहुंचाएंगे आंसर की के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.